नमस्कार दोस्तों, स्वागत है, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल गुरुदेव एस्ट्रोलॉजी में, तो तुला राशी वालों, हो जाओ सावधान, पूरे मार्च माह में अपने जेब में रख लो, ये एक छोटी सी चीज, और फिर देखना चमत्कार, आपकी किस्म अप रहे थे, दोस्तों, आज का दौर कुछ ऐसा है, कि इनसान का बिलकुल मन उठ चुका है, जहां आज इनसान बहुत परहाई लिखाई करके आधुनिक बन रहा है, तो वैसे वैसे इनसान का ज्योतिश में और अपने सनातन धर्म में रूची लेना कम हो रहा है, परंतु ये वह नहीं जानता है कि हमारा सनातन धर्म एक ऐसा धर्म है, पूरे विश्व में सबसे मजबूत धर्म और सबसे चमतकारिक धर्म जो है, वह है सनातन धर्म, हमारे धर्म और जोतिश में, दोस्तों, कई ऐसी चीजों का वर्णन किया गया है, जिसको अगर आप केवल करने मातर से आपके जीवन की तमाम परिशानियां दूर हो जाती है तो दोस्तों उसी में से एक उपाय है कि आपको इस छोटी सी चीज को अपनी जेब में रख लेना है दोस्तों आज के दौर में पैसा एक ऐसी महत्वपूर्ण चीज है जिसकी चाह हर व्यक्ति को होती है पैसों के बिना आप कोई भी सुक सुविधा नहीं पा सकते असल में इन रुपयों पैसों के लिए मनुष्य दिन भर मेहनत करता है और पैसा कमाता है लेकिन यह बात बिलकुल सही है कि कुछ लोगों के पास जितनी तेजी से पैसा आता है उतनी ही दोगुनी तेजी से वह खर्च भी हो जाता है वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको अधिक मेहनत के बाद भी उनके अनुरूप परिणाम नहीं मिलते हैं हर जगह दोस्तों असफलता प्राप्त होती हैं हर जगह सफलता प्राप्त होती है तो जियोतिष शास्त्र के अनुसार आपको कुछ उपाय बताये जा रहे हैं जिसे करके आप अपनी धन से संबंधित जुढ़ी परेशानियों को दूर कर सकते हैं अपनी लव लाइफ से जुढ़ी हुई परेशानियों को दूर कर सकते हैं और अपनी हर प्रकार की समस्याओं को दूर कर सकते हैं सबसे पहली चीज है दोस्तों ध्यान से सुनिए कि लहसुन वैसे तो लहसुन सबजी का स्वाद बढ़ाने के काम में आता है दोस्तों लेकिन इसका उप्योग इंसान के जीवन में चल रही परेशानियों से निजात पाने के लिए भी किया जाता है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए आपके लिए बढ़ी मेहनत से आपका राशिफल और आपके लिए इस तरह की वीडियोज लाते हैं तो उसके लिए एक लाइक तो बनता है और नीचे कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा जैलक्ष्मी माता, माता राणी का आशीरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तों, लहसुन जो है वास्तु शास्त्र के अनुसार सौभाग्य का प्रतीक माना गया है यदि कोई व्यक्ती लहसुन को अपनी जेब में रखता है तो उसे कभी भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं होता है दोस्तों, इसके साथ ही उसको जिन्दगी में कभी भी किसी चीज की कमी नहीं आती है यदि किसी व्यक्ति को रात में अच्छी नींद नहीं आती है, तो ऐसे व्यक्ति को रात में अपने तकीये के नीचे लहसुन रख कर सोना चाहिए, इससे नींद बहुत अच्छी आती है और लहसुन को रखने से नकारातमक उर्जा जो होती है, हमारे आसपास उसे दोस्तों स कारात्मक उर्जा जैसे ही दूर होती है, तो आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होने लगता है, तो यह उपाय को आप जरूर से जरूर करिएगा। अगली चीज दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, पीपल का अभिमंतरित पत्ता आप अपने पर्स में या अपनी जेब में पीपल का अभिमंतरित पत्ता रखें। और फिर इसे अपने पर्स में या फिर जहां भी आप रखना चाहे, या आप अपनी जेब में रख ले, पर्स में रख ले, अपनी तिजोरी में रख ले, वहां रख ले दोस्तों, और खराब होने पर पत्ते को नदी में प्रवाहित करते हैं, और नया पत्ता पुनह, इसी से सुनिए चावल. दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चावल को शुक्र ग्रह से संबंधित अनाज माना गया है और जीवन में सुख सम्रिधि का कारक शुक्र ही माना जाता है. दोस्तों, ऐसे में पूजा के दौरान माता लक्ष्मी को चरहाया गया चावल बहुत ही शुब होता है, इन चावलों में से कुछ दाने, उनकी एक पुद्धिया बना लें, और उसे अपनी जेब में, अपने पर्स में, अपनी तिजोरी में रखें, दोस्तों माता, लक्षमी की पूजा अर्चना, विधिविधान से करिएगा, और चावल जरूर चढ़ाएगा, ज से बरकत हमेशा बनी रहेगी, अगली चीज है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, समुद्री कोडी, समुद्र में मिलने वाली कोडी भी सुख समरिध्धी बढ़ाने में सहायक होती है, ऐसा माता लक्षमी का ही एक रूप माना जाता है, अतह आप इसे भी रख सकते हैं अपन रखनी चाहिए, दोस्तों, भगवान श्रीकृष्ण और राधा जी प्रेम का प्रतीक माने गए हैं, दोस्तों ऐसे में आप लोगों को किसी भी अच्छे मुहूर्त वाले दिन में भगवान राधेश्याम जी के मंदिर जाना है, यहाँ पर श्रीकृष्ण भगवान और र पहंडित नहीं होना चाहिए, उस पान के पत्ते को श्रीकृष्ण जी को, राधा जी को अर्पित कर दे, उनके चरणों पर रख दे, और उस पान के पत्ते के ऊपर आपको अपने जीवन साथी का नाम लिख देना है, और अपना नाम लिख देना है, और उस पान के पत्ते क कि पुद्धिया बांध कर आपको अपने जेब में हमेशा के लिए रखना है। दोस्तों, इस उपाय से आप खुद पाएंगे कि आपको अपना प्यार धीरे-धीरे मिल जाएगा। कोई बाधा आ रही है तो वह दूर हो जाएगी। आप धीरे-धीरे अपने जीवन में इसका असर देखना शुरू कर देंगे। बस सच्चा मन होना चाहिए। मन में कोई छल कपट नहीं होना चाहिए। अगर आपका प्रेम सच्चा है तो भगवान श्री कृष्ण और राधा जी आपकी मदद बहुत जरूर करेंगे। दोस्तों यह उपाय बहुत ही कारगर माना गया है क्योंकि इस उपाय को करने मात्र से आपके जो भी राह में बाधाएं आ रही है वह दूर होती है। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा कि जिन्दगी में कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति किसी काम को पूरा करने के लिए काडी डी डियाई मेहनत करता है, किसी चीज को हासल करने की पूरी कोशिश करता है, मगर इतना सब करने के बाद भी उसकी मेहनत रंग नहीं लाती है। अब जाहिर सी बात है, अब व्यक्ति किसी चीज को हासिल करने में नामक कामयाब हो जाता है, तब वह अपनी किसमत को तो कोसे गाही और इसमें कुछ गलत भी नहीं है दोस्तों, जी हां, कई बार ऐसा होता है, कड़ी डी ही मेहनत के बाद भी व्यक्ति की बुरी किसमत, उसकी मेहनत के आठे आही जाती है, अगर आपके भी किसमत आपकी मेहनत के आठे आती है, तो दोस्तों आपको कामयाबी नहीं मिलती है, जैसे कि नौकरी में दोस्तों आपको इंटरव्यू के लिए जाना है, या फिर कोई आप अच्छे व्यापार की शुरुवात करने जा रहे ह तो आपकी बुरी किस्मत आपका उस दोस्त को कारण ना बने, बाधा ना बने, तो आपको कुछ ऐसा ही उपाय हम बता रहे हैं। जिन्दगी दोस्त ध्यान से सुनियेगा। बरहाल इस स्थिती में कुछ लोग अपना आपा खो देते हैं, उदास हो जाते हैं, जिन्दगी से हार मान लेते हैं। यानि अगर हम सीधे शब्दों में कई बार कहें, तो जिन्दगी की निराशा व्यक्ति को काफी हद तक तोड़ डाच देती है। हर तरफ से, अगर आप भी ऐसी ही स्थिती से गुजर रहे हैं या परेशानी में हैं, तो हम आपको इस परेशानी का हल बताने जा रहे हैं। सभी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। जी हाँ, आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जोतिश शास्त्र में इसके लिए कई उपाए बताए गए हैं, और इसी में से एक उपाए हम आपको बताएंगे, जो आपको सफलता जरूर देगा। आईए दोस्तों, ध्यान से सुनें कि जोतिश शास्त्रों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी काम को शुरू करने के लिए जा रहे हो, उससे पहले अगर आप अपनी जेब में चार लॉंग रख लें, चाहार लॉंग रख लें, तो आपका काम सफलता पूरवक हो ज पूसगार शुरू कर रहे हैं, तो व्यापार शुरू कर रहे हैं, तो चार लोग अपनी जेब में रख लें, आपको दोस्तों बहुत फाइदा होगा, आपकी बुरी किस्मत दूर भाग जाएगी और आपकी किस्मत आपका साथ देगी, दोस्तों, ये सभी उपाय जो हमने सेक्यूलर बनते हैं, दोस्तों, उनसे निवेदन है कि नीचे कॉमेंट बॉक्स में अपने धर्म के विरुध कोई भी ऐसी उट पटांग बात ना करें, और हम आपसे भी निवेदन करेंगे कि अपने धर्म की रक्षा करें, धर्म की रक्षा करनी है तो धर्म को मानना सनातन धर्म में दोस्तों बहुत बढ़धी शक्ती है, विज्ञान से भी दोस्तों, आये जानते हैं कि पर्स में क्या आपको नहीं रखें, जिससे कभी तंगी आपको ना हो, जानते हैं कि चीजों को अपने पर्स में रखने से किन-किन चीजों को बचना चाहिए, ताकि आ लंबे समय तक बिल को अपने पर्स में ही रखा रहने देते हैं। ऐसा करने से मा लक्ष्मी नाराज होती और धन की कमी होने लगती है। तो कभी भी बेल बिल को दोस्तों अपने पर्स में लंबे समय तक ना रखें। वास्तु शास्त्र के अनुसार अपने पर्स में कभी भी देवी देवताओं की तस्वीर को नहीं रखना चाहिए। इसके अलावा, किसी मृत परिजन की भी तस्वीर अपने पर्स में नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति कर्जदार बन जाता है। दोस्तों, इसलिए इन बातों का ध्यान रखिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार, पर्स में किसी भी व्यक्ति की तस्वीर को नहीं रखना चाहिए। पर समय माता लक्ष्मी का वास माना गया है, और यदि पर्स में किसी व्यक्ति की तस्वीर रखी जाए, तो वह वास्तु दोश दोस्तों होने लगता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति की दोस्त तस्वीर नहीं रखनी चाहिए। बहुत लोगों की आदत होती है कि वह अपनी फैमिली फोटो को या फिर दोस्तों वह अपने पती या पतनी की फोटो या बच्चों की फोटो अपने पर्स में रखते हैं। दोस्तों भावनात्मक जुद्धाव होता है, परंतु अगर आप पर्स में फोटो रखना चाहते हैं, तो दोस्तों ये बहुत ही गलत माना जाता है, आप अपने मोबाइल में रख सकते हैं, फोटो परंतु पर्स में रखने से दोस्तों वास्तु दोश माना जाता है, और दो दोस्तों पर्स में कभी, बीबी, कटे फटे नोट नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से मा लक्षमी नाराज होती है, और कभी भी अपने पर्स में, दोस्तों ध्यान रखे, अपने पर्स में, कभी भी नोटों का अपमान न करें, यानि कि कोई नोट मुंडा कर रख द दोस्तों आपके उपर प्रसन रहेगी और आगे भी दोस्तों लक्ष्मी माता आपके जीवन में हमेशा आती रहेगी अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपको अपने पर्स में आखिर रखना क्या चाहिए जिससे मां लक्ष्मी प्रसन्न रहें, कुबेर देव प्रसन्न रहें और हमेशा आपके पर्स में नोटों की गड़ी भरी रहे। जीवन में भी दोस्तों पैसों का आगमन हमेशा बना रहे। ध्यान से सुनिएगा कि वास्तु के अनुसार पर्स में एक छुटकी चावल हमेशा डाल कर रखें। ऐसा करने से आपके पैसों में ठहराव रहता है। दोस्तों, साथ ही मां लक्ष्मी का आशीरवाद बना रहता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि पैसों को क्रम के अनुसार रखें। पहले बड़े और उसके बाद छोटे और फिर सबसे छोटे नोट। कभी भी सिक्के और नोट को साथ में नहीं रखना चाहिए। सिक्कों की आवाज से मां लक्ष्मी एक जगह नहीं टिकती है। दोस्तों, आप लोगों को चावल रखने का बताया है हमने कि चावल एक छुटकी रखना है। परंतु उन चावल के साथ पहले कुछ मंत्र जाप करने हैं और कुछ दोस्तों क्रिया करनी है। जिस चीज को ध्यान से सुन लीजिए कि आपको उन चावल का क्या करना है। सबसे पहले दोस्तों एक चावल की मुठी ले लें और उस चावल की मुठी को रात को सोते समय अपने दोस्तों तकिये के नीचे रख लें। अगर्बत्ती दीपक लगा दे और मा लक्ष्मी का वहाँ पर ध्यान कर लें। अब उन चावल में दोस्तों अगर्बत्ती का जो भभूत होता है उस अगर्बत्ती के भभूत को उन चावल में मिला दे। अब वह। और दोस्तों केवल वही चावल आप अपने पर्स में रखिए और आप वह चावल अपने घर की तिजोरी में भी रख सकते हैं जिससे तिजोरी में भी। दोस्तों हमेशा धन बरसता रहे। दोस्तों कुछ जरूरी बाते हैं इन चीजों को भी ध्यान से सुन लीजिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार अपने पर्स में या फिर तिजोरी में सोने या चांदी का छोटा सा सिक्का रखने से बहुत धन लाब होता है। हालांकि इसे रखने से पहले मा लक्ष्मी के चरणों को जरूर स्पर्श कर लें उसी के साथ। दोस्तों, वास्तु के अनुसार लाल रंग के कागज पर आपको अपनी इच्छा लिख कर उसे रेश्मी धागे से बांध कर आपको अपने पर्स में रख लेना है। ऐसा करने से मा लक्ष्मी प्रसंद रहती है। क्या करें? लाल कागज ले लें, उस पर अपनी इच्छा लिख दें। दोस्तो, जो भी मनो कामना है, धन से जुड़ी हुई या कोई भी, फिर उसे अपने पर्स में रख लीजिएगा उसी के साथ। दोस्तो, वास्तु के अनुसार, अपने पर्स में चावल रखना बहुत ही। जैसा कि हमने आपको बताया है, वही मा लक्ष्मी की बैठी हुई तस्वीर अपने पर्स में रखने से, कभी भी पैसों की किल्लत नहीं होती है। जैसा कि हमने कहा कि पर्स में कोई भी दोस्त देवी देवता की फोटो नहीं रखनी चाहिए, परंतु परदोस्तों मा लक्ष्मी से ही दोस्तों नाता रखता है, पर्स यानि की दोस्तों स्वयम मा लक्ष्मी, इसलिए दोस्तों आप मा लक्ष्मी की बैठी हुई तस्वीर भ दोस्तों भगवान अपने सभी भक्तों को जीवन में एक न एक मौका जरूर देते हैं आगे बढ़ने का और अब दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे में आपको वह बड़ा मौका मिलने वाला है। यह खबर नहीं लगनी चाहिए। अन्यथा आपकी खुशियों पर बहुत बुरी नजर लग सकती है। और यह तीन महा संकेत मिलने वाले हैं। यह संकेत आपको किसी भी रूप में मिल सकते हैं। यदि आप कोई शुब काम करने घर से बाहर जाएंगे तो आपके सामने कोई गौम आता सकती है। या आपको किसी गरीब, किसी बेसहरा व्यक्ती की मदद करने का मौका मिल सकता है। कैसे ना कैसे किसी न किसी रूप में। दोस्तों, परमात्मा आपको बड़े संकेत जरूर देंगे। यदि दोस्तों, बहुत समय से आप कोई व्यापारी या आप कोई कारोबार शुरू करने की सोच रहे हैं, लेकिन बार-बार आपके काम बिगड़ जाते हैं, आपके काम बन नहीं रहे हैं, तो अब आपको अपने सभी कामों में मन चाही सफलता मिलने वाली है। आपके दोस्तों, बस थोड़ा शांत मन से अपने प्रयासों को करना होगा। जीवन में दोस्तों एक नई शुरूआत अब होने जा रही है। अब बस इतना ध्यान रखियेगा कि आपकी जो आसपास, आपकी जो करीबी लोग हैं, उनकी बुरी नजर आप पर पड़ सकती है। आपके अपने ही दोस्तों आपकी खुशियों से जलते लगेंगे और आपके अपने ही लोग आपको नीचे गिरने का प्रयास करेंगे। तो आपके ऐसे लोगों से आपको बचना होगा। अन्यथा, दोस्तों, आपकी जिंदगी में बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। अपने स्वास्थे को लेकर आपकी जो चिंता थी, वह चिंता काफी हद तक दूर हो जाएगी। लेकिन चीजों को दोस्तों नजर अंदाज करने की गलती मत करियेगा। खुशियों को बाटने का प्रयास करेगा। इससे आपका मन भी काफी हद तक प्रसन रहेगा। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों, आज दोपहर बाद कोई अप्रिय समाचार मिलने से मन थोड़ा व्यथित रहेगा। किसी भी महत्तुपूर्ण वस्तु के चोरी होने का या फिर गुम होने का भी बह रहेगा।